तो झारखंड में भले ही मानसून ने दस्तक दे दी हो, लेकिन किसानों के चेहरे पर अभी भी शिकन देखने को मिल रही है। कई क्षेत्रों में अधिक वर्षा से खेती प्रभावित हो रही है तो कई जगहों पर बीज और सहायक सामग्री उपलब्ध नहीं होने की बात सामने आ रही है। मौके का जायजा लिया हमारे संवाददाता मोइजुद्दीन ने।
झारखंड में मानसून के आगमन के साथ किसान अपनी खेती बाड़ी में जुट गए हैं और अभी मौसम भी खुशनुमा नजर आ रहा है, इसलिए कि किसानों को अच्छी बारिश का मौका मिल रहा है और खेती में भी इनका खूब मन लग रहा है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ रांची के चान्हो प्रखंड में, जहाँ देख सकते हैं इन तस्वीरों के माध्यम से कि किसान जो है अब अपनी खेती बाड़ी में जुट गए हैं और फसलों की जो है वो यहाँ पर फसलों को रोपते नजर आ रहे हैं। ये मौसम कितना उपजाऊ होता है, खासकर किसानों के लिए कितना बेहतरीन मौका होता है कि फसल अभी लगा रहे हैं और कितना इससे बेनिफिट फायदा होता है।
इसमें तो देखिए अभी तो पानी आया तो हम लोग को सिंचाई के लिए हम लोग को प्रभाव नहीं पड़ रहा है। और इसमें तो अभी हम लोग को लगाए हैं, इसमें तो अभी हम लोग को कोई गारंटी नहीं है कि वो हो ही जाएगा। अब देखिए यहाँ खेती बाड़ी हम लोग करते हैं, कोई खेती में हो जाता है, नहीं तो ये हम लोग किसान आदमी हैं, हम लोग तो लगे हुए हैं, क्या करेंगे, हम लोग को कोई धंधा ये नहीं है, इसके कारण से हम लोग खेती में लगल रहते हैं, कहीं हुआ कहीं नहीं हुआ तो भी किसी तरह हम लोग का गुजर बसर चला रहे हैं।
अच्छा, सरकार की ओर से भी कई योजनाएं चल रही है, चाहे वो किसान क्रेडिट कार्ड हो या किसानों के लिए जो सहायता जो होता है, योजना होता है, उसका लाभ क्या आप लोगों को मिल पाता है इस क्षेत्र में?
वैसा तो खैर किसी किसी को मिल पाता है, किसी को नहीं मिलता है।
किसानों का इतिहास रहा है कि हमेशा से धरती का सीना चीर कर लोगों के लिए अन्न उगाने का काम किया है। ऐसे में अब ये तो खेती बाड़ी की बात हो गई, हम बात करेंगे कि इस खेती बाड़ी से अपने घर परिवार को कैसे आप आगे ले जाते हैं, आपके बच्चे परिवार घर का भरण पोषण कैसे कर पाते हैं?
इसमें देखिए क्या करेंगे, यहाँ तो हम लोग को अभी भी खेती में हम लोग कोई एक रुपया हम लोग को ये बेनिफिट कर नहीं पाए हैं अभी। बच्चा लोग को किसी तरह का ये करके भी पढ़ा लिखाए, कुछ कुछ बच्चों को नहीं पढ़ा नहीं सके, लेकिन अभी हम लोग को उसी तरह किसी किसी तरह से बेड़ा पार कर रहे हैं।
फिलहाल इन किसानों के मन में अब भी ये चिंता लगी है कि आखिर किसानों के साथ ये समस्या क्यों, सरकारी योजनाओं का लाभ इन्हें क्यों नहीं। अब तक जो किसान यहाँ मेहनत मशक्कत करते हैं, इनका घर परिवार यानी कि जो धरती का सीना चीर कर लोगों के लिए अन्न मुहैया कराते हैं, आज वही अपने अन्न के लिए तिल तिल क्यों तरसते हैं। ये तमाम चीज़ें हैं, तमाम समस्या है जो अब तक किसानों को घर करती है। ज़रूरत है सरकार को भी इस ओर गंभीरता से ध्यान देने की, ताकि झारखंड राज्य में किसानी कर अपने जीवन को गुजर बसर करने वाले किसानों को आगे का भविष्य समस्या ना मिले और चुनौती ना मिले। अपने सहयोगी राजेश के साथ मोइजुद्दीन, samacharplus, चान्हो।